जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। पिछले कुछ समय हमने देखा कि भैया क्रिकेट जगत में खलबली मच गई। Pakistan का जो टूर कैंसिल किया न्यूजीलैंड ने, उसके बाद में Pakistan के जो दर्शक थे, जो फैंस थे Pakistan क्रिकेट टीम के, वो काफ़ी ज़्यादा मायूस हो गए। कहने लगे कि भैया हमने तो बिल्कुल सबसे तगड़ी सिक्योरिटी प्रोवाइड करी थी न्यूजीलैंड को और उसके बाद भी न्यूजीलैंड ऐसे चली गई, वो हमें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है। जाहिर सी बात है किसी को भी अच्छा नहीं लगता, लेकिन बात वही आ जाती है सामने कि जब आप किसी चीज़ को मतलब सही तरीके से आप उसको प्लान आउट नहीं करते हो तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ परेशानी हो ही जाती है। और उसके ऊपर ठप्पा तब लग गया जब न्यूजीलैंड के टूर कैंसिल करने के कुछ समय बाद ही इंग्लैंड की टीम ने भी अपना टूर कैंसिल कर दिया। लेकिन अब एक बहुत ही मज़ेदार बात निकल कर सामने आ रही है, वो ये कि टूर तो नहीं हुआ, लेकिन सिक्योरिटी ऑफिशियल्स ने करीब 30 लाख रुपए की Biriyani खा ली और उसका बिल अब PCB के सामने आया है। सुरक्षा वजहों से न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम का दौरा रद्द होने के बाद से बदहवास Pakistan के साथ तालिबानी शासन वाला अफगानिस्तान क्रिकेट खेलना चाहता है। अफगानिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन अजीउल्लाह फाजली ने Pakistan के साथ वनडे क्रिकेट सीरीज की मेज़बानी की बात कही है। इस बीच कुछ रिपोर्ट्स में बताया गया है कि भले न्यूजीलैंड ने एक भी मैच नहीं खेला, लेकिन Pakistan क्रिकेट बोर्ड को करीब 27 लाख रुपए का Biriyani का बिल मिला है। कुछ रिपोर्ट में यह रकम 30 लाख रुपए के करीब बताई जा रही है। कथित तौर पर होटल में ठहरी न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम की सुरक्षा में 500 पुलिसकर्मी तैनात थे और इनके लिए दिन में 2 बार Biriyani आती थी। इस पर 8 दिन में करीब 27 लाख रुपए का खर्च आया है। कीवी टीम की सुरक्षा में फ्रंटियर कांस्टेबुलरी के जवान भी लगे हुए थे। अभी उनके ऊपर हुए खर्च का कोई बिल नहीं आया है। रिपोर्ट के अनुसार जब बिल पास होने के लिए वित्त विभाग के पास पहुंचा तो इसे रोक लिया गया। हालांकि अलग अलग रिपोर्ट्स में बिल की राशि बताई जा रही है। अभी तक अधिकारियों की तरफ से बयान जारी, जारी कर नहीं बताया गया है कि वास्तव में बिल कितने का आया, मगर सोशल मीडिया यूजर्स इसका जमकर मजा ले रहे हैं। एक यूज़र ने लिखा कि भूखे नंगे इस्लाम को कितना भी सभ्य समाज का पाठ पढ़ाइए, आखिर वो आदत से मजबूर ही रहता है। जाहिर सी बात है, ऐसा तो होना ही था। लेकिन एक और यूज़र थे, उन्होंने लिखा कि और इनको कश्मीर चाहिए। अब भाई कश्मीर के लिए कोई लड़ता रहेगा तो क्या मतलब ऐसे Biriyani खा के तो नहीं लड़ सकता ना। वहीं एक दूसरे यूज़र ने लिखा कि अब किससे भीख मांगेंगे, जिसके जवाब में यूज़र ने लिखा कि चीन से और किससे, एक ही तो पापा है इनका। <laughs> अंकुर ने ट्वीट करते हुए लिखा कि उड़ गए Pakistan के होश जब न्यूजीलैंड की सुरक्षा में लगे सुरक्षाकर्मियां चट कर गए 27 लाख की Biriyani. इसे कहते हैं कंगाली में आटा गीला। एक तो सीरीज भी कैंसिल हो गई और ऊपर से जेब भी ढीली हो गई कंगाल देश की। आतंक आतंकिस्तान के वजीर आज़म आया मज़ा, होश ठिकाने तो अब आपके आएंगे नहीं, क्योंकि imran khan जो है वो काफ़ी ज़्यादा इस समय आलोचनाओं का सामना कर रहे हैं। हाथीराम ने लिखा है कि साला इतने में तो पूरा Pakistan के भूखे नंगे लोगों का पेट भर जाता, पर इतना वो कहाँ ध्यान देते हैं। इधर अफगानिस्तान क्रिकेट बोर्ड के नए हेड अजीउल्लाह फजली ने Pakistan के लिए वनडे सीरीज़ की मेज़बानी करने की बात कही है। फजली ने कहा है कि वो भारत, Pakistan, बांग्लादेश और श्रीलंका का दौरा करते हुए क्रिकेट को लेकर कुछ निर्णय लेंगे। वो ramiz raza से मिलकर Pakistan को सीरीज़ के लिए आमंत्रित भी करेंगे। एएफपी के अनुसार फाजिल ने कहा कि मैं 25 सितंबर से Pakistan का दौरा करूंगा और फिर क्रिकेट बोर्ड के अधिकारियों से मिलने भारत, बांग्लादेश और संयुक्त अरब अमीरात जाऊंगा। फाजली ने कहा कि वो Pakistan क्रिकेट बोर्ड के नए अध्यक्ष ramiz raza से मिलेंगे और उस सीरीज़ में Pakistan की मेज़बानी करने की पेशकश करेंगे जो न्यूजीलैंड न्यूजीलैंड जो श्रीलंका में नहीं खेल पाए थे।
वहीं न्यूजीलैंड और न्यूजीलैंड और इंग्लैंड क्रिकेट टीम के दौरा दौरा रद्द करने के बाद Pakistan ने इसके लिए भारत को जिम्मेदार ठहराया। Pakistan के सूचना मंत्री फवाद चौधरी ने बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया कि Om Prakash Mishra नाम के भारतीय शख्स ने न्यूजीलैंड के बल्लेबाज मार्टिन गुप्टिल की पत्नी को फेक आईडी बनाकर धमकी भरा मेल भेजा था। चौधरी ने दावा किया कि उस ईमेल आईडी को भारत में बनाया गया था और सिंगापुर के आईपी एड्रेस के जरिए भेजा गया था। दिलचस्प बात यह है कि कुछ पाकिस्तानी इस बात पर यकीन भी कर रहे हैं कि और गंभीरता के साथ पोस्ट कर रहे हैं कि जिसने बोलना आंटी आऊँ क्या घंटी में बजाऊँ क्या गाना गाया है, उसी ने मार्टिन गुप्टिल की बीवी के नाम से धमकी भरा संदेश भेजा था। गौरतलब है कि 17 सितंबर को न्यूजीलैंड की क्रिकेट टीम ने Pakistan के वनडे मैच का जो दौरा होना था उसको टॉस के एन पहले कैंसिल कर दिया था और इसके ठीक बाद में इंग्लैंड ने भी दौरा रद्द कर दिया। इसके बाद Pakistan काफ़ी फजीहत हो गई थी और अब ramiz raza काफ़ी गुस्से में दिखाई दे रहे हैं। अकेला की मिलना जाना उनको कुछ भी नहीं है। आप क्या कहना है इस बारे में मुझे comment करके ज़रूर बताइएगा। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।